DA को दूल्हे की घोड़ी मान लीजिए और मॉज को घोड़ी का मालिक। जैसा कबाड़ी होता है ना, आप उसे चाहे प्राइमरी क्लास की बुक दे दें या बीटेक क्लास की दे दें। DA या Domain Authority SEO की दुनिया का सलमान खान है। सबको पता है कि भाई की पिक्चर में स्टोरी नाम का हिरन नहीं होता, आई मीन स्टोरी नाम की चिड़िया नहीं होती है, लेकिन फिर भी भाई की पिक्चर लोग देखते ही देखते हैं। DA का भी वैसा ही है। सो आज के वीडियो में हम ज़रा देखते हैं कि DA या PA क्या है, क्या ये रियली में यूजफुल है, क्या आपको इसे बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए और कुछ लोग कैसे इसे जल्दी से बढ़ा लेते हैं, सब कुछ डिटेल में। Hello everyone, my name is Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net और आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं DA यानी Domain Authority के बारे में। सो DA यानी कि Domain Authority Moz नाम की एक company का इजाद किया हुआ एक मीट्रिक है जो आपको बता सकता है कि किसी भी SEO गुरु या SEO ट्रेनर को कितना SEO आता है। अगर कोई भी ट्रेनर, टीचर, कोच, गुरु, एक्सपर्ट, मास्टर, मासूम आपको कहे कि हाई DA वाला, समझ जाइए कि उन्हें खुद से अभी थोड़ा और सीखने की ज़रूरत है। DA यानी कि Domain Authority का किसी वेबसाइट की रैंक से कोई लेना देना नहीं होता है और इसका रीज़न है कि गूगल किसी एक वेबसाइट को रैंक नहीं करता है बल्कि पेजेस को रैंक करता है। ज़रा ध्यान दीजिए कि गूगल की पेज रैंक एल्गोरिदम है, domain रैंक एल्गोरिदम नहीं होती है। गूगल अलग अलग पेजेस को इंडेक्स करता है, उन्हें रैंक करता है, पूरे domain को रैंक नहीं करता है। इनफैक्ट अभी कुछ दिन पहले तक सर्च कंसोल में नेकेड domain को ऐड करने का कोई ऑप्शन भी नहीं होता था। आपको H T T P, H T T P S, W W W और ना जाने क्या लगाकर प्रॉपर्टीज को ऐड करना होता था। सो अगर कोई एक स्कोर पूरे domain को रैंक करने का दावा करता है तो वो काम नहीं करेगा। DA के यूजलेस होने का सबसे बड़ा प्रूफ ये है कि इसे बड़ी आसानी से बढ़ाया जा सकता है। आप फाइवर पर जाइए और आपको चार पाँच हज़ार में किसी वेबसाइट के DA को गारंटी से बढ़ाने वाले लोग मिल जाएंगे। एक ट्रिलियन डॉलर वाली company के रैंकिंग फॉर्मूला को कोई क्रैक कर लेगा तो वो चार पाँच हज़ार में बेचेगा नहीं होगा ना। इनफैक्ट कई बार मैसेजेस में कुछ लोग पूछते हैं कि आखिर ये फाइवर वाले सेलर्स किसी भी वेबसाइट के DA को कैसे बढ़ा लेते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, कोई भी पोस्ट कमेंट करने वाला टूल लीजिए और उसके जरिए अपनी वेबसाइट के लिए ऑटोमेटिक बैकलिंक्स बनाइए, आपका DA स्कोर तुरंत बढ़ जाएगा। प्रोफाइल वाली बैकलिंक्स, सिग्नेचर वाली बैकलिंक्स, कमेंट्स वाली बैकलिंक्स, किसी भी तरह की बैकलिंक्स हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपका DA स्कोर बढ़ेगा। बिकॉज Moz के पास इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो बैकलिंक्स की क्वालिटी को एनालाइज कर सके। उसका ये पर्पज़ भी नहीं है, उसे सिर्फ बैकलिंक्स का नंबर देखना है और स्कोर को ऑटोमेटिकली जनरेट कर देना है। ये कमेंट वाली बैकलिंक्स एकदम बेकार होती हैं। गूगल इस तरह की बैकलिंक्स को कोई वैल्यू नहीं देता है। बेस्ट केस सिनेरियो में इन्हें वो इग्नोर कर देगा और वर्स्ट केस सिनेरियो में आपकी वेबसाइट को पेनल्टी देगा, लेकिन DA एकदम चकाचक हो जाएगा। करना है ना आपको। सोचिए कि आप गूगल के लिए SEO करना चाहते हैं या Moz के लिए, आपको ट्रैफिक गूगल से मिलेगा या Moz से। गूगल एम्प्लॉयज़ ने सैकड़ों बार कहा है कि वो DA या इस तरह के किसी भी स्कोर को कोई वैल्यू नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी आपको ऑलमोस्ट 80-90% कोर्सेज और वीडियोस में DA DA की माला जपने वाले लोग मिल जाएंगे। इन लोगों की देखा देखी नए लोग भी DA वाले चक्कर में फंस जाते हैं। बट आखिर DA को इतना इंपॉर्टेंस मिलता क्यों है, इसके कई रीजन है। नंबर एक, Moz ने DA वर्ड को काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर बनाया है।
कई सारे लोग भूल जाते हैं कि मॉज गूगल नहीं है। मॉज एक एसईओ टूल्स और सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली कंपनी है जो बाकी एसईओ कंपनीज की तरह अपना बिजनेस बढ़ाना चाहती है। अगर किसी एक कंपनी का बनाया हुआ कोई मीट्रिक, कोई डाटा पूरी दुनिया के एसईओ एग्जीक्यूटिव्स एक स्टैंडर्ड की तरह ट्रीट करने लगते हैं तो आपको तुरंत ही एक अथॉरिटी मिल जाती है और ये बिजनेस के लिए सबसे अच्छी चीज़ है। मॉज के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो ये एक बढ़िया स्ट्रेटजी है, पॉपुलैरिटी भी मिलती है, पैसे भी मिलते हैं, आई मीन डॉलर्स भी मिलते हैं, और एक मार्केटिंग कंपनी अपनी ही मार्केटिंग कर रही है तो ये कोई बुरी बात नहीं है। बट मॉज ने काफ़ी टैक्टिक्स यूज़ की हैं इस DA वर्ड को अननेचुरली पॉपुलर करने के लिए। एग्जाम्पल के लिए आप मॉज के एक आर्टिकल को देखिए, ये आर्टिकल DA के बारे में ही है और ये लाइन स्पेसिफिकली क्या कहती है, domain authority is not a metric used by Google in determining search engine rankings and has no effect on SERPs। ये पूरी लाइन बोल्ड लेटर्स में है, सिर्फ नॉट वर्ड को छोड़कर। नॉट वर्ड को हटा दिया जाए तो पूरी लाइन का मीनिंग ही उल्टा हो जाता है। मॉज एक पुरानी एसईओ कंपनी है जिसने अपनी प्रेजेंस का पूरा फायदा उठाया इस DA मैट्रिक को पॉपुलर बनाने में। नंबर दो, गूगल सर्च इंजन रैंकिंग का कोई स्कोर नहीं देता है, कोई ऐसा मीट्रिक नहीं है जो आपको बता सके कि किसी वेबसाइट के रैंक होने के कितने चांसेस हैं। और एक नॉर्मल ह्यूमन टेंडेंसी है कि जब भी हम किसी इनविजिबल चीज़ का देखते हैं तो उसका कोई ना कोई विजिबल आइकन ढूंढना चाहते हैं। मॉज का DA वही आइकन बन गया है। जैसा कि मैंने अभी कहा था, मॉज DA को कैलकुलेट करने के टाइम जो फैक्टर्स काउंट करता है उनमें से एक बैकलिंक्स भी होती है, और इवन दो मॉज बैकलिंक्स की क्वालिटी को मेजर नहीं करता है, बैकलिंक्स का नंबर गूगल का रैंकिंग फैक्टर का एक पार्ट है, इसलिए ऐसा लगता है कि DA रियली में वेबसाइट्स को रैंक करने में हेल्प कर रहा है। DA को दूल्हे की घोड़ी मान लीजिए और मॉज को घोड़ी का मालिक। दूल्हा अधिकतर घोड़ी पर बैठकर शादी करने जाता है और घोड़ी का मालिक सबको बताता घूमता है कि मेरी घोड़ी की वजह से शादी हो रही है, बट दूल्हा अगर घोड़ी से उतरकर पैदल चला जाएगा तो भी शादी हो ही जाएगी ना। Always remember, correlation is not causation. और ध्यान से थोड़ा सा देखें अगर आप, तो आप खुद ही रियलाइज करेंगे कि DA या Domain Authority या domain रैंकिंग या कोई भी ऐसा मीट्रिक बेकार है। एक मिनट के लिए DA को भूल जाइए। हो सकता है कि आप मुझसे एग्री ना करें, आपके फेवरेट बंदे ने बोला है कि DA होता है आ, तो होता है, बट आई थिंक एक चीज़ के ऊपर आप एग्री करेंगे कि बैकलिंक्स की वैल्यू उसकी पोजीशन पर डिपेंड करती है, राइट। किसी पेज में जो सबसे ऊपर का लिंक है उसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है और फुटर में पड़ी हुई कोई भी बैकलिंक आपको सबसे कम फायदा देती है, राइट। एग्री करेंगे ना? नाउ ऐसा इसलिए होता है because Google bot normal human visitor की नकल करता है और वो ये समझता है कि कोई एक नॉर्मल ह्यूमन विजिटर पेज के टॉप वाले लिंक को क्लिक करने के उसके जो चांसेस हैं वो ज़्यादा हैं और फुटर तक शायद वो ना भी पहुंचे तो क्लिक क्या करेगा। सो गूगल पेज के टॉप वाली लिंक को सबसे ज़्यादा वैल्यू देता है और बॉटम वाली लिंक्स को कम। I am sure अधिकतर लोग इस बात से एग्री करेंगे, राइट। इस सिस्टम को रीजनेबल सर्फर मॉडल कहा जाता है, आप गूगल कर सकते हैं इसके बारे में। बट ये रीजनेबल सर्फर मॉडल गूगल का अपना सिस्टम है और मॉज इसे यूज नहीं कर सकता है। सो, जहां गूगल लिंक्स की क्वालिटी को चेक करके रैंक देता है, मॉज सिर्फ उनकी गिनती करता है DA स्कोर को जनरेट करने में। जैसा कबाड़ी होता है ना, आप उसे चाहे प्राइमरी क्लास की बुक दे दें या बीटेक क्लास की दे दें, वो किताब का रेट उसके अंदर मौजूद कंटेंट से नहीं लगाता है बल्कि उसके वेट से लगाता है कि कितना वेट है किसी बुक का और उसके बेस पे उसका प्राइस होता है। वैसे ही मॉज बैकलिंक्स की क्वालिटी नहीं देखता है, सिर्फ उनकी गिनती करता है।
कई लोगों को लग रहा होगा कि अब ये मॉज से खुन्नस खाकर बैठ गया, <laughs> बट एक्चुअली में ऐसा नहीं है। मॉज ने कुछ गलत नहीं किया है। मॉज एक मार्केटिंग company है और अगर एक मार्केटिंग company अपने ही प्रोडक्ट को ढंग से मार्केट ना करे तो किस काम की हुई marketing company, right? So problem कम एक्सपीरियंस सो कॉल्ड SEO ट्रेनर्स और एक्सपर्ट्स की है जिन्होंने मॉज के DA स्कोर को रैंकिंग सिग्नल के साथ जोड़ लिया है। मॉज तो अपना प्रोडक्ट बेच रहा है और अच्छा बेच रहा है। नाउ एक लास्ट क्वेश्चन है कि क्या आपको DA स्कोर को यूज़ करना चाहिए? वेल, आप किसी भी स्कोर को यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं, दीवार पर फ्रेम करा सकते हैं, इसमें कोई नुकसान नहीं है। बट प्रॉब्लम तब आती है जब आप या आपके क्लाइंट इस DA या DR इस टाइम के किसी भी स्कोर को जल्दी से बढ़वाना चाहते हैं, क्योंकि DA को बढ़ाने का सबसे ईजी तरीका, श्योर शॉट तरीका है बैकलिंक्स, और अच्छी बैकलिंक्स बनाना मुश्किल और खर्चीला काम है, इसलिए लोग प्रोफाइल कमेंट्स वाली बैकलिंक्स की तरफ चले जाते हैं, जिससे आपका DA तो बढ़ जाता है क्योंकि मॉज सिर्फ लिंक्स को गिन रहा है, बट वेबसाइट की रैंक पर कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि गूगल उन लिंक्स की क्वालिटी को चेक कर रहा है। ये स्पैमी लोएस्ट क्वालिटी बैकलिंक्स आपकी वेबसाइट को परमानेंटली लॉन्ग टर्म डैमेज कर सकती हैं। वैसे जो भी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है उसे बढ़वाने के लिए अगर आप कोई भी ट्रिक यूज़ करेंगे तो एक तो आप अपने रिसोर्सेज को बर्बाद करेंगे, चाहे वो आपका टाइम हो या पैसा, और दूसरा आप बेकार में एफर्ट कर रहे हैं। So moral of the story क्या हुआ? DA का रैंकिंग से कोई लेना देना नहीं है, दूर दूर तक भी नहीं है, DA की इंपॉर्टेंस नहीं है, और आप DA को यूज़ कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, बट इसे बढ़ाने के लिए कोई सर्विस लेना बेकार है। बेस्ट केस सिनेरियो, आपको कुछ स्पैमी बैकलिंक्स मिलेंगी जिन्हें गूगल इग्नोर कर देगा। वर्स्ट केस सिनेरियो, इन स्पैमी बैकलिंक्स की वजह से आपकी वेबसाइट को पेनल्टी मिल जाएगी। So that's it for today. Thank you so much for watching this video. My name is Amit Tiwari from amittiwari.net, and I will see you next time. Take care.